हेलो दोस्तो मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं अपना YouTube चैनल Startup Apps तो दोस्तो यह वह चैनल है जहां पर हम Startups related Apps की बारे में बात करते हैं कि आप कैसे अपना खुद का Startup खड़ा कर सकते हैं कुछी भी एप को develop करके या फिर आप कैसे एक developer बन सकते हैं जिससे कि आप दूसरों के लिए Apps बना सके और दूसरों को इस्टाइट आप करने में मदद कर सके तो अगर अभी तक आपने हमारे आप डेवलब कर सकते हैं यह तो हम पिछली वीडियो में डिसकस कर चुके हैं कि आप कैसे एक Android डेवलब कर सकते हैं लेकिन आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ एक भेतरीन एनाउंस्मेट देने वाले है कि हम अपने चैनल पर बैक टुबैक 10 मुबाइल एप्स डेवलब करेंगे Android मुबाइल एप से डेवलब करेंगे इस चैनल पर वन बाइवन तो वह दस्यों अप्स कौन से होगी और हां अगर अभी इन पूरी वीडियो को देखे होगे ना एकदम बाइवन तो मैं आपको हकीकत से बोलता हूं कि बन जाओगे तो मैं एक पूरी लिस्ट बनाया हूं कि मैं आगे कौन कौन सी एप बनाने वाला हूं और साथ में आपको भी बनाना है अगर आपको कुछ सिखना है तो तो आप भी वह बना सकते हैं मेरे साथ में तो इन पूरी लिस्ट मेरे पास है तो मैं पहले से बनाया तो मैं आपको लिस्ट की बरे में बतता हूँ तो सबसे पहली जो हमारी app होगी वह सिमัल है लो एप होगी जो कि हर जिस चोटा बच्च रहते है अंडे से फूट के निकलता तो वह हेलो वर्ड एप होगी दूसरी जो हमारी एप होगी वह एक फ्लॉवर की एप होगी जहां पर आप फ्लॉवर अलग अलग colors में चेंज होते रहते हैं तो उसको चेंज फ्लॉवर का नाम दिया है मैंने उसके बाद तिसरी जो एप होगी वह टिक टैक टो एक गेम एप होगी जिसमें कि एक क्रॉस रहता है एक सरकल रहता है और आपनी खेला होगा इस टाइप का गेम टिक टैक टो गेम उसके बाद तिसरी जो एप होगी वह एक म्यूजिक प्लेयर एप होगी और म्यूजिक प्ले फीर डिवोप करेंगे अग्री होगी जो हमारी वीडियो प्लेयर होगी जैसा की एक्स लेट का hablar है और उनको सकते हो और सेंड कर सकते हो अपनाएंगे उसके बाद अग्ली होगी एक वेदर application होगी वेदर application जिसमें आपको मौसम के जानकारी मिलेगी मौसम का क्या हल है क्या हल नहीं है वगरा वगरा। अगली जो application होगी एक wallpaper application होगी wallpaper जहां पर आपको बहुत सारे wallpapers मिलिएंगे और जिसमें आपने mobile की home screen पे आसानी से सेट कर सकेंगे और अगली जो application हो गई वह एक to do list application होगी to do list मतलब आपको क्या करना है दिन भर में क्या नहीं करना है आप उसमें सारी चीज़ें set कर सकते हैं one by one और उसके बाद अगली कि जो हमारी full-fledged application होगी वह है school reporting app जहां पर एक school है वो अपने students को report करता है या फिर उनके parents को report करता है जो भी उसके reports रहते हैं उनको वह directly अपनी app से send करेगा तो सामने वालों को send हो जाएगा तो यह total 10 application हम develop करने वाले हैं आने वाली videos में तो I hope कि आपने हमारे channel को subscribe कर दिया होगा और subscribe नहीं किया हो तो अभी कर लो और bell icon भी hit कर दो क्योंकि यह सारी application जब आप develop कर लेंगे तो आप जरूर से एक intermediate level के developer बन जाएंगे और हाँ दोस्तों अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखिए तो मैं आपको बताया था कि पिछली वीडियो में इन सारी application या फिकोई भी Android application को develop करने के लिए क्या-क्या equipment की requirement होती है उन सारी चीज़ों के बारे में बताया है तो आप पीछली वीडियो जरूर से देखिए और यह वीडियो को भी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर करना तो चलिए मिलते ह हमारी अगली आने वाली वीडियो में तो तक तक अपना ख्याल रखिए गुड़ डे एंड टेक केर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो